अस्ट्रेलिया यॉपनर डेविड वोर्नर और सौथ अफरीकी बलेबास क्विंटन डिकॉक के बीच हुई ठीकी बहस ने दोनों टीम के बीच विवाद पैदा कर दिया है इसे बीच आस्ट्रेलिया के कप्तान स्टीव स्मित ने इस मामले में स्फाई पेश की है स्मित ने वोर्नर का बचाब करते हुए कहा कि क्विंटन डिकॉक के पर्सनल कमेंट की वज़े से ये विवाद हुआ है मैच के बाद प्रेस कॉंफरेंस के दूरान स्टीव स्मिथ ने मीडिया से कहा कि क्विंटिन डिकॉक ने वर्नर से बहस करते हुए काफी निजी टिपने की थी जिसने वर्नर को उगसाने का काम किया जहां तक मैं जानता हूँ हम लोग किसी के निजी जीवन को लेकर कोई बात नहीं कहते हैं उन्होंने कहा कि आप किसी के व्यक्तिगत जीवन के बारे में इस तरह नहीं बोल सकते मेरे हिसाब से हद पार की गई है उधर डेविड वर्नर और क्विंटन डिकॉक के विवाद के बीच साउथ अफरीका के पूर्व कप्तान गरीव समित ने वर्नर को बेवकूफ कह दिया मैच के चौते दिन एबी डिविलियर्स के आउट होने के बाद डेविड वर्नर के अजीबो गरीब रियक्शन के बाद समित ने उने फूल यानि की बेवकूफ कह दिया आपको बता दे कि दक्षिन अफरीका के इसलामी बल्लेबाज मार्करम के कारण एबी डिविलियर्स बिना खाता खोले रन आउट हो गए थे उनके आउट होने के बाद ही आउस्ट्रेलिया के उपकप्तान वर्नर ने डिविलियर्स की और देकर अजीबो गरीब रियक्शन दिया जिससे ग्रिम स्मित नाराज हैं उन्होंने एक नियूज अजन्सी से कहा कि हम समय के साथ साथ वर्नर की हरकतों के आदी हो रहे हैं इनका खेल जारी था टी ब्रेक होने के बाद जब दोनों टीमे ड्रेसिंग रूम की और जाने लगी तब ही ये गटना हुई थी जिसका वीडियो सोचल मीडिया पर वाइरल हो रहा है इस वीडियो में साथ देखा जा रहा है कि वर्नर ड्रेसिंग रूम के लिए सीरियों से जाते हुए क्विंटन डिकॉक से बिढ रहे हैं जो लगातार क्विंटन डिकॉक को कुछ बोल कर उकसाने की कोशिश कर रहे हैं जबकि बाकी और स्वेलिय खिलाडी उन्हें जबरदस्ती खीच रहे हैं इस खबर में फिलहाल इतरहीं क्रिकट कैसे और अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कीजिए